वर्ष 2020 के दादा साहब फाल के पुरसकार से किसे सम्मानित किया गया है? A. हेमा मालिनी B. पूनम धिलो C. उदित नाराएं D. आशा पारेक आपका उत्तर है D. आशा पारेक राजस्थान की पाकिस्तान से लगी सीमा की लंबाई है A. 1070 किलोमीटर B. 1170 किलोमीटर C. 1270 किलोमीटर D. 876 किलोमीटर आपका उत्तर है A. 1070 किलोमीटर राजस्थान के किस शेत्र में विंद्य पठार का विस्तार है? A. उत्तर पूर्व B. दक्षन पश्चिन C. दक्षन D. दक्षन पूर्व आपका उत्तर है D. दक्षन पूर्व राजस्थान का दूसरा सबसे बड़ा शहर है? A. अजमेव B. जैसल मेव C. जोदपूर D. दक्षन पूर्व दक्षन पूर्व आपक्षन पूर्व आपका उत्तर है A. पन्जाबर्मल शर्मा D. सहस्मल वोहरा आपका उत्तर है A. अर्जुन लाल सेथी वर्धा में राजस्थान सेवा सन्द की स्थापना कब की गई? A. उन्नीस सो उन्नीस B. उन्नीस सो बीस C. उन्नीस सो इक्कीस D. उन्नीस सो बाईस आपका उत्तर है A. उन्नीस सो उन्नीस वीर भगत समाज किसने स्थापित किया? C. जोगपुल D. कोटा आपका उत्तर है A. करॉली राजस्थान के लिंबाराम ने किस खेल में अंतराश्च्य ख्यादी प्राप की? A. लॉन टेनिस B. टेबल टेनिस C. तीरंग दाजी D. टेराकी आपका उत्तर है C. तीरंग दाजी राजस्थान के एकिकरन के सब्टम चरण में किन ख्षेत्रों को सम्मिलिट किया गया? A. जैपुर B. अजमेर तथा आबू C. मत्स्य संग D. सिरोही आपका उत्तर है B. अजमेर तथा आबू व्रिहत राजस्थान का प्रधान मंत्री कौन था? A. मोकुल भाई भटट B. जैनारायन व्यास C. हिरालाल शास्त्री D. मानिक्य लाल वर्मा आपका उत्तर है C. हिरालाल शास्त्री राजस्थान के राजनितिक एकिकरन की प्रधिया शुरू हुई A. उन्नीस सो अर्टालीस B. उन्नीस सो उन्चास C. उन्नीस सो पचास D. उन्नीस सो इक्यावन आपका उत्तर है A. 1948 राजस्थान का पश्च्चिमी क्षेत्रिय रेलवे प्रशिक्षन स्कूल कहा स्थित है A. बीका नेल में B. जैपुर में C. जोदपुर में D. उदेपुर में आपका उत्तर है D. उदेपुर में